हे गाइस, नमस्कार, कैसे हो आप सभी? I hope सब अच्छे होंगे दोस्तों। और मैं डीके सोनवाल एक बार फिर स्वागत है आप सभी का Janhvi Nursing Classes जयपुर में। और दोस्तों बहुत शानदार एक रिक्रूटमेंट मैं आपके लिए लेके आया हूँ, जो कि है national health mission Haryana. Haryana से लेटेस्ट कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की यहाँ पर भर्ती आ चुकी है दोस्तों। जी हाँ, बहुत बड़ी भर्ती है दोस्तों। और दोस्तों यहाँ पर सबसे अच्छी बात मैं आपको बता देता हूँ कि सबसे पहले हरियाणा सीएचओ को डीए और एचआरए दिया जाएगा। जैसा कि मैं आपको वीडियो में बताऊंगा, तो आप वीडियो में कंटिन्यू बने रहना, कहीं भी वीडियो को मिस मत करना। वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन आपको इन्फॉर्मेशन पूरी बिल्कुल सटीक मिलने वाली है। और दोस्तों वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स तक शेयर ज़रूर कर देना, ताकि उनको भी सबसे पहले और सबसे सटीक इन्फॉर्मेशन मिल सके टाइम से। चलिए तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। और दोस्तों आपको ऑफिशियल पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम जो ग्रुप है उसको ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम पर जाना, किस पे? टेलीग्राम पे जाना और वहाँ सर्च करना Janhvi Nursing Classes, आपको ऊपर ही आ जाएगा Janhvi Nursing Classes. तो गाइज आपका कोई भी डाउट्स रहे वीडियो देखने के बाद में तो आप हमें इंस्टाग्राम पर भी कांटेक्ट कर सकते हो। इंस्टाग्राम का यूजर नेम है D K Sonwal S O N W A L twenty three, ठीक है। लिंक आपको सारे के सारे हैं वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो चलिए गाइस बिना टाइम गंवाते हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों ये आज की लेटेस्ट न्यूज़ है और जैसे ही ऑफिशियल जो रिक्रूटमेंट का पीडीएफ है वो मैं आपको ऑफिशियल टेलीग्राम ग्रुप के अंदर डाल दूंगा आते ही। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हो एडवर्टाइजमेंट नंबर यहाँ दिया गया है, डेट आप देख सकते हो तीस बारह दो हज़ार इक्कीस आज का लेटेस्ट है दोस्तों अभी, ठीक है। The state health society Haryana invites application पाँच सौ सत्ताईस पोस्ट, एक सौ तैंतालीस पोस्ट तो न्यू जनरेट की है और तीन सौ चौरासी पोस्ट है वो बैकलॉग की यहाँ पर ऐड की गई है। Mid level health care provider cum community health officer M L H P cum C H Os on contract basis under N H M mission, ठीक है, national health mission for providing comprehensive primary health care services at sub center sub center level health and wellness center being upgraded under Ayushman Bharat in the nineteen district as per detail given below. तो दोस्तों यहाँ पर पाँच सौ सत्ताईस पोस्ट है वो निकाली गई है एच डब्ल्यू सी के लिए, कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर, जैसा कि आप सभी जानते हो। तो यहाँ पर कैट, कैटेगरी वाइज इन्होंने डिवाइडेशन किया गया है। जैसे अम्बाला, मैं एक डिस्ट्रिक्ट की बताया था, जैसे अम्बाला डिस्ट्रिक्ट है, यहाँ पर टोटल पोस्ट है वो ट्वेंटी सेवन है। जनरल की हैं वो पाँच है अम्बाला में, एससी की हैं वो सेवन है, बी सी ए की हैं वो ए, चार हैं, उसके बाद में वी सी वी के हैं वो तीन हैं, ई एस एम जनरल के हैं वो तीन हैं, E S M S C की हैं वो एक है, E S M B C A की हैं वो एक है, E S M B C V की है वो दो हैं, ई डब्ल्यू एस जनरल की जीरो है, P H V C A की जीरो है, पी एच जनरल की जीरो है, E W S P H की एक है। तो इस प्रकार यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट वाइज यहाँ पर डिवाइडेशन किया गया है। आप देख सकते हो सभी का आप यहाँ पर निकाल सकते हो। जैसे टोटल पोस्ट है वो पाँच सौ सत्ताईस है। ये जो भी कैटेगराइज किया गया है यहाँ पर अलग अलग कैटेगरी है, जो मैं आपको पर्टिकुलर कैटेगरी का नहीं बता सकता क्योंकि इतनी कैटेगरी आसानी से याद नहीं होती तुरंत। अब यहाँ पर दिया गया है टोटल पाँच सौ सत्ताईस advertisement post of M L H P cum C H O are counselling, एक सौ तैंतालीस न्यू सीट्स एंड तीन सौ चौरासी backlog which has been considered on the basis of overall backlog of all previous recruitments as per the category wise and district wise position earlier advertise. ठीक है, बहुत जल्दी ही यहाँ पर पोजीशन वाइज आपका एडवर्टाइज जो देखने को मिलेगा। Eligible candidates are required to apply online at the website W W dot N R H M N H M Haryana dot G O V dot I N and to follow the below mentioned schedule for filling application form, O M R based exam, document verification and counselling etcetera. तो दोस्तों यहाँ पर कल से फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे, मतलब आई थिंक कल कल थर्टी फर्स्ट है और परसों से आपके फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे फर्स्ट जनवरी से। ठीक है, तो आपको यहाँ पर कंप्लीट में इम्पोर्टेंट Dates हैं वो प्रोवाइड कर देता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हो ओपनिंग डेट एंड टाइम्स है वो आपका एक जनवरी टेन ए एम दो हज़ार तेईस से आपका फॉर्म है वो स्टार्ट हो जाएगा। क्लोजिंग डेट एंड टाइम चौदह जनवरी दो हज़ार तेईस बाई फाइव पी एम आपके फॉर्म है वो क्लोज हो जाएंगे। Date time and venue of written exam उनतीस जनवरी को आपको बता दिया जाएगा। चंडीगढ़ आपका सेंटर रहेगा, ten thirty to ten thirty A M to twelve thirty P M आपका एग्जाम रहेगा। Date for declaration of written exam तो उनतीस तीस का आपका एग्जाम रहेगा। Date and time venue of document verification तो छः से चौदह आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन रहेगा पंचकुला में। Date for declaration of final merit सत्रह फरवरी को आपको फाइनल मेरिट डिक्लेयर कर दी जाएगी। Date and time and venue counselling and subsequent joining आपके बीस से बाईस फरवरी दो हज़ार तेईस के बीच में एट पंचकुला आपको ज्वाइनिंग प्रोवाइड की जाएगी। ठीक है, तो इस प्रकार से था। बाकी इधर जो रिमार्क्स करके दिया गया है तो यहाँ पर जनरल सी इन्फॉर्मेशन दी गई कि आपका O M R based exam रहेगा, आपको एस एम एस के थ्रू इसकी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी। कैंडिडेट को इंश्योर करना है कि आप दो आवर्स पहले एग्जाम सेंटर पर पहुँचे चंडीगढ़। वेन्यू और जो भी अगर आप कुछ भी चेंज होता है तो आपको सेपरेटली अपलोड कर दिया जाएगा एन एच एम की वेबसाइट पर। किसी भी प्रकार का फर्दर चेंज किया जाता है डेट से रिलेटेड या किसी भी प्रकार का, तो वो आपको ऑफिशियल वेबसाइट N H M Haryana dot G O V dot I N पर आप विजिट करते रहेगा फर्दरली।
All refer dates are provisional, मैंने आपको कहा जैसा कि, and if there is any changes it will be uploaded on NHM website only. Thereby all are hereby suggested to keep checking the NHM Haryana website for regular updates. Essential academic qualification VMS और पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग और बीएससी नर्सिंग, सीधा सा सिंपल सा है, इसको पढ़ने से अच्छा है मैं आपको डायरेक्ट बेसिस पर बता देता हूँ। यहाँ पर आपको क्वालिफिकेशन के अंदर मांगा गया है कि एक तो वीएमएस कैंडिडेट, एक बेसिक बीएससी नर्सिंग जो जनरल बीएससी होती है वो बीएससी नर्सिंग है ना, जनरल बीएससी नर्सिंग, एक पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग पीबीबीएससी, इन सब ने यदि सिक्स मंथ का ब्रिज कोर्स कर रखा है देन ये एलिजिबल है। यहाँ पर आप पढ़ लेना, ठीक है। या फिर जिन्होंने बीएससी नर्सिंग या फिर पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग के साथ इंटीग्रेटेड करिकुलम किया है सीसीएचएन के अंदर, वो भी यहाँ एलिजिबल है, ठीक है। बाकी भी जो अगर डिग्रीधारी हम बताएं कि कौन एलिजिबल है तो VMS, basic BSc nursing, post basic BSc nursing degree holders are eligible. Okay, so that's final. GNM are not eligible for community health officer post. Important notes regarding essential academic qualification given at SR number ये है। तो यहाँ पर ये बोल रहे हैं the candidates with academic qualification as per the required the provide valid certification only to ensure their eligibility for six month BPCHN from IGNOU और any university institution assigned by the state और MLHP course integrated in the curriculum basic post basic BSc nursing और curriculum in references of the circular notification issued by the Indian Nursing National Nursing Council New Delhi 2019 in compliance with direction of the uh, Ministry of Health and Family Welfare Department Government of India. So यहाँ पर uh, ये दिया गया था। अब हम बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर इम्पोर्टेंट अदर एसेंशियल क्वालिफिकेशन के अंदर। तो अदर एसेंशियल क्वालिफिकेशन के अंदर एज लिमिट 18 टू 42 इयर्स तक की आपकी एज लिमिट रखी गई है। बाकी आपको जो reservation wise category wise reservation है उसके अकॉर्डिंग आपको रूल्स ऑफ हरियाणा गवर्नमेंट के आधार पर आपको जो भी रिलैक्सेशन मिलेगा वो मिल जाएगा। Hindi and Sanskrit language up to matriculation level, आपके टेंथ तक हिंदी और संस्कृत होना जरूरी है। All selected candidates are required to be registered with respective council of Indian medicine Haryana. ठीक है, मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों यहाँ पर कि कैंडिडेट ऑल इंडिया से तो अप्लाई कर सकता है, लेकिन उसको उसके टेंथ में टेंथ तक ना हिंदी और संस्कृत ऑफकोर्स हर स्टेट में मोस्टली चलती है हिंदी और संस्कृत, हो गए तो डोंट वरी, आपको आ, कोई टेंशन लेने की बात नहीं है, आपको ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर आपके वो ही कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे जिन्होंने पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग या बीएससी नर्सिंग के अंदर सीसीएच कंप्लीट किया है, और या फिर या फिर जो वीएमएस है उन्होंने आफ्टर।
after acquire the Qualification degree और डिप्लोमा, उसके बाद में सीसीएच किया है तो वो यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे, है ना। Monthly remuneration and other financial benefits. तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि हरियाणा गवर्नमेंट के सीएचओ के लिए बहुत सारे मिथ्स सभी जो नर्सिंग स्टूडेंट्स हैं उनके अंदर हैं, तो मैं आज वो मिथ्स भी आपके यहाँ क्लियर करूँगा कि हरियाणा में कितनी सैलरी मिलती है, किस आधार पर मिलती है, और क्या सच में वो पाँच साल बाद परमानेंट हो जाएंगे या नहीं होंगे, क्या उनको परमानेंट एम्प्लॉय वाले बेनिफिट्स हैं वो मिलेंगे, क्या उनको H R A T A D A मिलेंगे। तो वो सारी चीज़ें आज इस वीडियो में मैं आपको क्लियर कर दूंगा। उसके बाद में आपका कोई कन्फ्यूजन नहीं रहना चाहिए। जैसा कि आप देख सकते हो ये हरियाणा सीएचओ का ऑफिशियल नोटिफिकेशन था। The advertise post come under the pay band of P V two. Pay band यहाँ पर टू है, ठीक है, जिसमें सैलरी, बेसिक सैलरी बनती है नौ हज़ार तीन सौ से लेके चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपये, प्लस यहाँ पर ऐड किया गया अड़तालीस सौ। अड़तालीस सौ होती है दोस्तों पे ग्रेड। क्या होता है पे ग्रेड? जब आपका फिक्सेशन होगा तो आपका अड़तालीस सौ पे ग्रेड पर होगा। ये हरियाणा सीएचओ के लिए ऑलरेडी बताया हुआ है यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद में as per service, service by law prescribed for employee of NHM Haryana, however following uh, emoluments may be given। तो यहाँ पर आप देख लेते हैं कि सैलरी कैसे दी जाएगी। इनिशियली मंथ ऑनोरियम पच्चीस हज़ार रुपये फिक्स पे दिया जाएगा, जिसमें ये पच्चीस हज़ार इस आधार पर दिया जाएगा कि अट्ठारह हज़ार सात सौ पचास तो पे बैंड के अकॉर्डिंग बनता है आपका अट्ठारह हज़ार सात सौ पचास एज पर पे बैंड टू, मैंने बताया ना पी वी टू, तो आपका अठारह हज़ार सात सौ पचास पी वी टू के आधार पर प्लस छः हज़ार दो सौ पचास रुपये एडिशनल ऑनोरियम आपको दिया जाएगा। इस प्रकार से आपका पच्चीस हज़ार यहाँ पर इनिशियल पे दिया जाएगा। Will be given for initial five years, आपको पाँच साल तक पच्चीस हज़ार ही दिया जाएगा। After completion of five years satisfactory services, salary and all increment और allowances will be given as per the N H M Haryana norms. उसके पाँच साल के बाद में आपको जो भी इंक्रीमेंट दिया जाएगा, जो भी अलाउंसेस दिया जाएगा as per the N H M Haryana norms, वो आपको यहाँ पर एलिजिबल हो जाएंगे। ओके, then यहाँ पर आप देख सकते हो benefits of annual increment of five percent initial salary after completion of one year. ऐसा नहीं है कि आपको पाँच साल तक इंक्रीमेंट ही नहीं दिया जाएगा, आपको पच्चीस हज़ार में ही काम करवाया जाएगा, आपको पर ईयर फाइव परसेंट इंक्रीमेंट है वो लगा दिया जाएगा। बेनिफिट्स ऑफ डियरनेस अलाउंसेस, अब यहाँ पर बात इंपॉर्टेंट बात आ गई दोस्तों, इससे आपकी सैलरी जंप करती है, मतलब बढ़ती है बहुत ज़्यादा। डियरनेस अलाउंसेस स्टेट वाइज अलग अलग है, कहीं थर्टी फोर से लेके थर्टी एट तक है सैल बेसिक का। जैसे पच्चीस हज़ार किसी की सैलरी है तो उसका अपन तो थर्टी फोर परसेंट भी निकालते हैं तो लगभग लगभग आपकी सैलरी वैसे ही पैंतीस चालीस पैंतालीस हज़ार तो वैसे ही पहुंच जाएगी, पैंतीस चालीस हज़ार है ना। तो डीएनएस अलाउंसेस से ही सैलरी बढ़ती है दोस्तों। तो ये आपको अप्लाई हो जाएगा कब, आफ्टर फाइव ईयर सर्विसेज, ठीक है। Benefits of house rent allowances, house rent allowances. तो आपका जो एच आर ए है वो आपका कब मिलना स्टार्ट होगा, जब आपकी जो सर्विसेज है ना वो दस साल की हो जाएगी, तब आपको एच आर ए प्रोवाइड किया जाएगा। दस साल तक आपको एच आर ए नहीं मिलेगा, सिर्फ पाँच साल बाद डियरनेस अलाउंसेस है वो चालू हो जाएगा आपका। उसके बाद में monthly performance based up to fifteen thousand will be given for initial five year. आपके पाँच साल तक आपको पंद्रह हज़ार रुपये पी बी आई दिया जाएगा performance based incentive. Satisfactory performance for prescribed indicator at the sub health center, uh, health and wellness center. Once the uh, salary and increment allowances are fixed as per the NHM norms. तो ये कह रहे हैं कि जब आपका जो एनएचएम नॉर्म्स के अकॉर्डिंग आपकी सैलरी है वो फिक्स कर दी जाएगी, आपके अलाउंसेस है वो फिक्स कर दिए जाएंगे, तब आपका जो पीबीआई है वो बंद कर दिया जाएगा, आपका पीबीआई वो डिसकंटिन्यू कर दिया जाएगा। ऐसा कि आप देख सकते हो, indicators will be discontinued. However, after employment, वो sorry deployment as MLHP cum CHO, she or he, she or he shall be entitled to monthly honorarium which will be subject to decision taken by Government of Haryana Health Department NHM Haryana from the time to time, and she, she or he she shall be abide by the subsequent uh, improvisations, updation, direction made by the Government of Haryana Health Department और NHM Haryana from time to time. ये था आपका सैलरी के रिगार्डिंग। अब मैं आपको एक ब्रीफली समरी बता देता हूँ। आपको पच्चीस हज़ार रुपये इनिशियल पे मिलेगा, जिसमें साथ में आपका पीबीआई रहेगा कितना, पंद्रह हज़ार रुपये इंडिकेटर के आधार पर। उसके बाद में आपका वन ईयर कंप्लीट होने के बाद फाइव परसेंट आपका पच्चीस हज़ार रुपये इंक्रीमेंट लगेगा। ऐसे आपका जो सैलरी है उस पर फाइव फाइव ईयर्स तक आपका इंक्रीमेंट है वो लगता जाएगा। फाइव ईयर के बाद में क्या होगा, आपका डीआरएनएस अलाउंसेस जो डीए है वो ऐड कर दिया जाएगा। उस टाइम आपकी सैलरी लगभग लगभग पाँच साल में आपकी सैलरी लगभग लगभग बत्तीस हज़ार के आसपास पहुंच जाएगी इंक्रीमेंट लग के। तो जो आपका डीआरएनएस अलाउंसेस बनेगा वो आपका बत्तीस हज़ार पे लगेगा, ठीक है। तो आपकी सैलरी ऑटोमेटिकली फिफ्टी थाउजेंड अक्रॉस पहुँच जाएगी और आपका पीबीआई वो बंद कर दिया जाएगा, ठीक है। तो आपका पीबीआई बंद होकर आपकी सैलरी उधर पचास बावन हज़ार हो जाएगी। उसके बाद में क्या होगा, आपका जैसे ही टेन ईयर कंप्लीट होता है तो आपका टेन ईयर फिर भी फाइव परसेंट इंक्रीमेंट आपका लगता रहेगा। पचास हज़ार का फाइव ईयर फाइव परसेंट इंक्रीमेंट कितना हुआ, ढाई हज़ार रुपये, ढाई हज़ार हुआ आई थिंक, पाँच परसेंट ढाई हज़ार हुआ। तो पाँच साल में ढाई ढाई हज़ार रुपये बढ़ गया, आपकी सैलरी लगभग लगभग साठ बासठ हज़ार रुपये पहुँच जाएगी। कितने, दस साल की सर्विस के अंदर। फिर आपका एच आर ए यहाँ पर ऐड हो जाएगा। तो जैसे ही आपका एच आर ए ऐड होगा तो आपकी दस साल की सर्विस में आपकी सैलरी लगभग लगभग आपकी सेवेंटी थाउजेंड है वो पहुँच जाएगी दोस्तों। कितनी, सेवेंटी थाउजेंड।
फिर यहाँ पर जो डीएनएस अलाउंसेस है वो भी आपका बढ़ता रहेगा, तो आपकी सैलरी लगभग लगभग सत्तर अस्सी हज़ार दस साल की सर्विस पे आपकी अच्छी खासी सैलरी होने वाली है कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की, हरियाणा सीएचओ की। अदर स्टेट का अभी ऐसा कोई गाइडलाइन आई नहीं है, लेकिन हरियाणा सीएचओ की मैं मतलब इस वीडियो, इस न्यूज़ के आधार पे, इस नोटिफिकेशन के आधार पे गारंटी देता हूँ कि मतलब आपकी सैलरी सत्तर अस्सी हज़ार हो जाएगी after ten year completion of satisfactory services. Okay, so ये था हरियाणा सीएचओ की सैलरी से रिलेटेड जो भी आपके मैथ्स थे वो आई हो आई होप कि आपके जो भी क्लियर हो गए होंगे। और कोई डाउट्स रहता है तो आप मुझे डीएम कर सकते हो इंस्टाग्राम पे। मैंने आपको डीएम इंस्टाग्राम की प्रोफाइल आईडी बता दी है, डी के सोनवाल ट्वेंटी थ्री, या लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जनरल कैटेगरी की फ़ीस की बात करें तो दो सौ रुपये यहाँ पर फिजिकल चैलेंज कैंडिडेट की है वो यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ है। और रिजर्व कैटेगरी है जैसे एस सी है, बी सी है, बी सी बी है, ई डब्ल्यू एस है, ई एस एम है, उनके हंड्रेड रुपीज़ है। ठीक है, यहाँ पर मैं आपको क्लियर करता हूँ कि आपकी फ़ी है वो नॉन रिफंडेबल रहेगी। इंपॉर्टेंट नोट्स में यहाँ पर यही दिया गया, आपका फॉर्म है ना चौदह जनवरी दो हज़ार तेईस फाइव पी एम के बाद में कंसिडर नहीं किया जाएगा। You are not eligible for the apply for after the last date. Okay, तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। बाकी यहाँ पर जनरल टर्म्स एंड कंडीशंस जैसा कि हर वैकेंसी में आती है वही है। यहाँ पर ए, कुछ सिलेबस दिया गया है, टेंटेटिव कवरेज ऑफ सिलेबस, जैसा कि अप टू सिक्सटी परसेंट आपका रहेगा वो टेक्निकल फील्ड से रहेगा, बाकी टेन परसेंट रहेगा वो general knowledge and current affairs, reasoning and math ten percent. तो सिलेबस का अलग से फुल वीडियो मैं आपको बना दूंगा। बाकी ये general terms and condition form अच्छे से भरना है, आपकी Qualification मैच कर लेनी है और आपका सर्टिफिकेट वगैरह है वो अप टू डेट होना चाहिए, जो भी है रजिस्ट्रेशन वगैरह है। और आपको फ़ोटो साइन सिग्नेचर डॉक्यूमेंट जो भी अपलोड हो रहा है वो अच्छे से अपलोड करने हैं, ब्लर नहीं होना चाहिए कुछ भी। और फर्दर इन्फॉर्मेशन के लिए आप ऑफिशियल वेबसाइट विजिट करते रहेगा। So I hope you that you have get all information about this video. So thanks for watching this video guys. फिर मिलेंगे किसी अच्छे लेटेस्ट अपडेट्स में। आज के लिए बस इतना ही। Thank you guys.